Hi friends, मैं ये बच्चों की फ्रॉक बना रही हूँ, जो मैंने इसे भी गले से शुरू किया है। इसे मैंने crochet से बनाया है इतनी दूर। उसके बाद यहाँ पर सिलाई से बुनी हूँ सीधे और उल्टे में। इसमें मैंने ज़्यादा डिज़ाइन नहीं डाले हैं, सिर्फ कलर कॉम्बिनेशन पे बनाया है। इसमें चार कलर के कॉम्बिनेशन में बनाया है। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ये। बिल्कुल सिंपल सी लाइनिंग है और ऊपर में यहाँ पर ये crochet की डिज़ाइन है। आज मैं इसमें सिर्फ आपको ये बताऊंगी कि फ्रॉक के नीचे में यहाँ पर कंगूरे कैसे बनाते हैं। जैसे इतनी दूर मैं बॉर्डर बनाऊंगी तो ये बॉर्डर बनाने के, अगर इतनी चौड़ी मुझे बॉर्डर बनानी है तो मैं इतनी दूर बना लूँगी और फिर यहाँ पे कंगूरे बुनूंगी और इतनी ही चौड़ी फिर इधर पट्टी बनाएंगे और इसे डबल करके यहाँ पे सिलाई कर देते हैं। तो मैं आपको चलिए बताती हूँ कि कंगूरे कैसे बनाते हैं। अगर मैं बॉर्डर बीस सिलाई की बना रही हूँ तो मैं दस सिलाई पहले सीधी और उल्टी बना लूँगी और ग्यारहवीं सीधी सिलाई में मैं कंगूरा बनाती हूँ। कंगूरे बनाने के लिए सबसे पहले एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर फंदे को आगे करेंगे और एक जोड़ा बुन लेंगे, एक जोड़ा बुन लेंगे। फिर से फंदे को आगे करेंगे और एक जोड़ा बुनेंगे। बस पूरी सिलाई में ऐसे ही मुझे बनाना है सीधी तरफ से। इस ढंग से मुझे जाली बनानी है। जैसे सिंपल जाली बनाती हूँ उसी ढंग से इसमें हर फंदे में पहले फंदा आगे कर लेंगे और एक जोड़ा बुन लेंगे। ये ये देखिए, इस ढंग से पूरी सिलाई में मुझे हर फंदे में एक जोड़ा फंदा आगे, एक जोड़ा फंदा आगे बना लेना है मुझे। ये पूरी सिलाई देखिए मैंने वैसे बना ली है, पूरे में जाली। अब उल्टे तरफ से पूरा सिलाई उल्टा ही बनाएंगे, पूरी सिलाई उल्टी बुन लेंगे। ये पूरी सिलाई उल्टी बनाने के बाद इधर से अब मुझे इसकी तरह ही दस सिलाई यहाँ पर सीधी और उल्टी बुन लेंगे। दस सिलाई जितना मैंने इधर बनाया है उतना ही इधर भी दस सिलाई बुनकर और फिर इसे डबल करके यहाँ पर इस पिंक वाले रो में उसे सिल देंगे एक एक फंदे को लेके, जो मैं अभी आपको आगे बताऊंगी कैसे करते हैं उसे। ये यहाँ पर दस सिलाई मेरी बन चुकी है। सीधा और उल्टा ही बनाई हूँ इसे भी, बिल्कुल जैसे ऊपर में मैंने यहाँ पे बनाया था। ये बीच का बस दो रो मेरा कंगूरा डिज़ाइन बना है, जिसमें सीधे से मैं दिखाई हूँ आपको, सिर्फ जाली बनाते हैं और उल्टे से पूरा उल्टा बुनते हैं। इतना बुनने के बाद इस फंदे को मैं घटाऊंगी नहीं, इसे सीधे सिलाई पर से ऐसे उतार लेते हैं। इसे सिलाई से उतारने के बाद इसे बीचों बीच ऐसे मोड़ देते हैं, ये देखिए, ताकि मेरी ये कंगूरे की नीचे डिज़ाइन उभर कर सामने आए। ये देखिए काफ़ी प्यारी लगती है, मुझे बहुत पसंद है ये, खासकर बच्चों की फ्रॉक के नीचे या बेबी सेट में भी नीचे अगर डालें या ब्लाउज़ के नीचे डालें, ब्लाउज़ के बाजू में या नीचे पीठ पर आगे के पल्ले में बहुत सुंदर दिखती है ये कंगूरे की डिज़ाइन। इसे कैसे सिलते हैं, इसे मैं इसलिए बोली कि फंदे को पूरा उतार लेंगे। अगर घटा कर मैं यहाँ पर सिलाई करती इसे तो मेरी ये स्ट्रेचेबल नहीं होती बॉर्डर, ये बिल्कुल टाइट सी हो जाती। और फंदे को उतार कर मुझे सिंपल इसे सफाई से सिलना है। जैसे कहाँ पर देखिए, इस एक फंदे को यहाँ पर लेंगे ऐसे और फिर इस एक फंदे को लेंगे। एक एक फंदे को लेकर मुझे सिर्फ इसे सिल देना है। फिर इसके बगल वाले फंदे को लेंगे। इसे सिलते समय सिर्फ आप एक बात का ध्यान रखेंगे, इसे बिल्कुल ऐसे खींच कर नहीं सिलना है। बस सिंपल मेरी जहाँ पर जो फंदा मेरे यहाँ पर आ रहा है उसके सामने वाले फंदे से लेकर सिल देना है मुझे, सिंपल। बहुत ज़्यादा खींचना नहीं है इसे, नहीं तो मेरी बॉर्डर टेढ़ी हो जाएगी। आप ऐसे एक फंदा लें और फिर इधर भी इसमें एक फंदा डायरेक्ट ले लें। आगे आप ऐसे सिलते जाएं, ऐसे करके ऐसे। जैसे मैंने इसमें एक रो बनाई है कि ये पिंक वाले रो के नीचे, ये पिंक वाले के बगल वाले को मैं ले रही हूँ, तो मेरी सीधी सिलाई पूरी सिलाई हो जाएगी। ये ये इस ढंग से मुझे पूरे बॉर्डर को सिल देना है। तो ये मेरी स्ट्रेचेबल हो जाती है। ये ये मैं पूरा यहाँ तक सिल दी हूँ। ये देखिए कितनी फिनिशिंग से ये सिलाई आपको करनी है। लास्ट में भी थोड़ा सा मेरा यहाँ पे रह गया है, इसे भी इस ढंग से पूरा सिल देते हैं। ये मेरी पूरी बॉर्डर तैयार है। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।